नमस्कार दोस्तों, अनंत क्लास में मैं Lakshmi Singh एक बार फिर आपका स्वागत करती हूँ। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं फाउंडर एंड फादर, या इन्वेंटर भी हम लोग कह सकते हैं कि जो प्रतिपादक, जिसको हिंदी में हम लोग कहते हैं क्या, प्रतिपादक। आज हम लोग की जो क्लास है, इस क्लास में हम लोग देखने जा रहे हैं कि जो मनोविज्ञान में जो भी, जिन्होंने भी जो थ्योरी हमें दी है उनके नाम, क्योंकि ये ऐसे नाम एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है, और ये हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम सीटेट और टेट के लिए खासकर बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसलिए हमें देखना चाहिए। और ये कभी-कभी बीएड के एग्ज़ाम में भी, डीएलएड में भी ये सारी चीज़ें नहीं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में आते हैं कि इसका इस सिद्धांत को किसने दिया था, किस मनोवैज्ञानिक ने दिया था। तो आज हम लोग इस क्लास को देखते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। शुरू करते हैं अपनी क्लास। पहला है क्या, father of psychology. Father of psychology दिया हुआ है विल्हम वुंट ने। और एक चीज आप देखना, मैंने फादर ऑफ साइकोलॉजी यहाँ भी दिया हुआ विलियम जेम्स ने, ये दोनों ही सही है। एग्जाम में जब आएंगे तो ये दोनों ऑप्शन आपको एक साथ कभी नहीं होते हैं। इसमें से जो इसमें ऑप्शन में आपके होगा, या तो विलियम वुंट भी होगा, अगर जेम्स नहीं है तो आप इसे दोगे, अगर जेम्स दिया हुआ है वुंट नहीं दिया हुआ है तो आप जेम्स दोगे, ठीक है। दोनों इकट्ठे नहीं आते हैं। कभी-कभी आप ये देखना, अगर ये वर्ड होता है, ये क्या है, father of psychology William James, अगर क्वेश्चन में आता है father of experiment psychology, experimental psychology, then आप कहोगे विल्हम वुंट ने दिया है। ओके, मेरी बात को ध्यान से समझना। अगर क्वेश्चन में मेंशन है father of psychology, either Wundt और जेम्स, दोनों इकट्ठे नहीं होंगे क्योंकि कोई एक रहेगा, ठीक है। दूसरी बात इसमें मैं कह रही हूं कि अगर एग्जाम में आपको मेंशन है कि father of experimental psychology, then आप मेंशन करोगे विल्हम वुंट। आ रही है बात समझ में? रीजन है क्योंकि इन्होंने फर्स्ट लेबोरेटरी साइकोलॉजी की स्थापित की थी जर्मनी में, और इन, ये फादर हैं किसके, फादर ऑफ स्ट्रक्चरलिज्म के लिए भी फादर हैं विलियम वुंट। एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी का मतलब है कि इन्होंने एक लेबोरेटरी स्थापित की थी फॉर एक्सपेरिमेंट ऑफ साइकोलॉजी। तो अगर ये एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी आता है तो आप कहोगे विलियम वुंट। अगर आता है ऑप्शन में फादर ऑफ साइकोलॉजी, दोनों में से अगर कोई एक ऑप्शन है जेम्स एंड वुंट, तो आप उसे ही मेंशन करोगे, ठीक है। फिर देखो फादर ऑफ स्ट्रक्चरलिज्म हमने किसको कहा, वुंट को। जेम्स पे आते हैं, जेम्स क्या है हमारे, इन्होंने फादर ऑफ साइकोलॉजी भी कहा जाता है, फादर ऑफ फंक्शनलिज्म भी कहा जाता है, एंड सेल्फ कॉन्सेप्ट की जो थ्योरी है विलियम जेम्स ने ही दिया था। ओके, देख रहे हो Father of behaviourism किसने दिया था? जेपी वॉटसन ने दिया था। जेपी वॉटसन ने को कहा जाता है कि बिहेवियरिस्टिक स्कूल के प्रिंसिपल माना जाता है इनको। इन्होंने डेवलप किया था वॉटसन ने इस स्कूल को, बिहेवियरिस्टिक स्कूल को, लेकिन इसको मजबूत किसने किया था? स्किनर ने। वॉटसन ने एक बात कही थी, वो मोस्टली क्वेश्चंस में आते हैं कि आप मुझे इन्फेंट, बहुत सारे, अ, इन्फेंट बच्चे अपने दे दो, किसी भी संप्रदाय से हो, किसी भी परिवेश से हो, इन्वायरमेंट से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, आप उनको दे दो, मैं उनको कुछ ना कुछ बनाकर ही वापस भेजूँगा, इधर इंजीनियर, डॉक्टर, अ, हॉकर, कुछ भी, मैं उनको बनाकर ही भेजूँगा, आपको वापस करूँगा। तो ये इनकी थ्योरी क्या है, जैसे, अ, बिहेवियरिज्म में उन्होंने ये बात अपनी रखी थी जेबी वॉटसन ने, इसलिए इनको इस स्कूल का प्रिंसिपल कहा जाता है। इन्होंने डेवलप किया था और इसको मजबूत किसने किया? स्किनर ने किया। इसके बाद ही आता है क्लासिकल कंडीशनिंग, जिसपे था आईपी पैब्लो हैं, उन्होंने दिया था। ऑपरेंट कंडीशनिंग किसने दिया था? स्किनर ने दिया था। ये जो सारे हम लोग कंडीशन पढ़ रहे हैं, ये सभी चीजें हम लोग डे बाय डे हम लोग अपने क्लासेस में डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज से हम सिर्फ हम लोग इसके फाउंडर का ही नाम पढ़ते हैं, इसकी व्याख्या जो है हम लोग अपने जैसे जैसे हमारी टॉपिक आगे बढ़ते जाएगी, अ, एजुकेशनल साइकोलॉजी में, वैसे वैसे हम लोग इनकी बात करते जाएँगे। नेक्स्ट कहता है हमारा Father of educational psychology. हमने पहले क्या बात की थी? Father of psychology की। अब है father of educational psychology Thorndike है। And the trial and error method इन्होंने ही दिया था। थ्योरी जो है प्र-, अ, भूल एवं प्रयास, ट्रायल एंड एरर, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत इन्होंने दिया है, ठीक है। और नेक्स्ट कहता है father of constructivist approach, constructive, constructivism जिसको हम लोग बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिविज्म, जिसमें बच्चा जो है कोई चीज क्रिएटिविटी आती है और बच्चे क्या है इसके वहाँ मानसिक विकास का हम लोग अध्ययन करते हैं, यानी कि इसका किसने दिया था? जीन पियाजे ने। मानसिक अध्ययन हम लोग कर चुके हैं किसमें, इनको जीन पियाजे की जो इस थ्योरी है इसको हम लोग क्या कहते हैं, जैसे किसी भी न्यूज़पेपर का एक चीफ एडिटर होता है ना, वैसे ही कहा जाता है कि कंस्ट्रक्टिविज्म में सबसे चीफ, अ, सबसे मेन काम क्या है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो रहा है बच्चे का, ठीक। तो उस चीज को यहाँ पे कह रहा है कि chief theorist of cognitive constructivism is कौन है, जीन पियाजे हैं। Okay, father of social constructivism is one what, कौन है ये आपका क्या है, वाई, वाइगोत्स्की है। कंस्ट्रक्टिविज्म में आप देखना कि एक जो है, उम, ये सोशल है और एक मैंने मेंशन करना मैं भूल गई हूँ, मैं नीचे मेंशन कर देती हूँ। कहता है कि father of social constructivism, constructivism में एक क्या है पार्ट कॉग्निटिव डेवलपमेंट, एक है आपका सोशल डेवलपमेंट, एक है क्या मोरल डेवलपमेंट। तीनों चीजें क्या है कंस्ट्रक्टिविज्म में आ रही हैं। मोरल डेवलपमेंट की की है कोहलबर्ग ने। ओके, तो यहाँ पे सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म में कौन आता है? वाइगोट्स्की आते हैं। अच्छा, father of discovery learning and father of concept attainment model, ये आते हैं आपको ब्रूनर आते हैं। यहाँ जो डिस्कवरी लर्निंग है कि बच्चा कोई चीज़ खोज कर सीखता है, अपने तरीके से उस चीज़ को खोजता है, हर चीज़ समस्या का समाधान ढूँढने की प्रयास करने लग जाते हैं, ये लर्निंग में आता है हमारा। तो इसको किसने किया है? ब्रूनर ने किया है। अब ब्रूनर ने और भी चीज़ इसमें दिया है, स्पाइरल करिकुलम भी, फादर ऑफ स्पाइरल करिकुलम। यहाँ जो होता है कि बच्चा जो भी चीज़ कैसे अपनी लर्निंग प्रोसेस को आगे बढ़ा रहा, बढ़ा रहा है बाय थ्रू स्पाइरल, वो कैसे होता है जब हम लोग ये लेसन पढ़ेंगे अपने लर्निंग थ्योरी, उसमें हम लोग इसको बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है father of advanced organiser model, जिसको हम लोग कहते हैं ए ओ एम। ये किसने किया था? ऑसबेल ने किया था। सेवनटीन्थ है पॉइंट हमारा, father of intelligence test is Alfred Binet. ये इन्होंने इंटेलिजेंसी कैसे किसी की चेक करते हैं, आईक्यू लेवल की बात जो होती है ना, उसके बारे में अल्फ्रेड बिनेट ने दिया था। Founder of psychoanalysis is Sigmund Freud. ये क्या है? साइमन फ्रूड ने दिया है। इन्होंने इसके अंतर्गत ये जो डिफेंस है ना कि एक वर्ड आया है डिफेंस मैकेनिज्म, ये जब हम लोग इस लेसन को पढ़ेंगे तो उसमें ये आएगा। डिफेंस मैकेनिज्म के बारे में भी इन्होंने अपनी इस साइको एनालिसिस थ्योरी में दिया है, जो इन्होंने बताया है कि ईड ईगो, ओके, इसके बारे में इन्होंने बताया है सारा कुछ। और जिसके अंतर्गत होता है ना हमारे अंदर जो गुस्सा आता है या हम किसी से प्यार करते हैं या हमारे अंदर जो फीलिंग डेवलप होती है, ये सारी चीज़ों की साइमन फ्रूड ने अपने थ्योरी में बताई है। गेस्टाल्ट साइकोलॉजी, जिसको फादर जिसको कहा जाता है वह है वर्दमायर, वर्दीमर इसको बोल सकते हैं, वर्दीमर। गेस्टाल्ट साइकोलॉजी के फादर जो है वर्दीमर है, बट इसके अंतर्गत जिन्होंने काम किया है वो कौन है? कोहलर है और कर्ट लुइन है। जिसके अंतर्गत गेस्टाल्ट साइकोलॉजी में हम लोग किसके बारे में बात करते हैं? इंसाइटफुल लर्निंग, मतलब अपनी सूझबूझ से ही अपने काम को करना, ठीक है। और एक और है फादर ऑफ ह्यूमनिज्म, जो कौन किसने दिया था? अब्राहम मैस्लो ने दिया था। मैस्लो ने अपने इस ह्यूमनिज्म में मनुष्य की कुछ नीड है जिसके पर उन्होंने एक स्ट्रक्चर तैयार किया था, एक मैप तैयार किया था कि इसके अंतर्गत ही होता है कि मनुष्य जो होता है अपने बेसिक से उठकर एक सेल्फ रियलाइजेशन तक पहुंचता है। उसकी बात उन्होंने अपने ह्यूमनिज्म में मैस्लो ने कही है, ठीक है। तो मैं मैं आपके पास ये 21 लेकर आई हूँ कि फाउंडर के नाम, अगर और भी आपको मिलते हैं फाउंडर के नाम तो आप ज़रूर से ज़रूर उसको राइट डाउन करिएगा। लेकिन मुझे उम्मीद है कि ये जो 21 मैं लेकर आई हूँ, इनके बारे ये मेन है आपके साइकोलॉजी के फाउंडर, जिसके अंतर्गत बहुत सारे प्रयोग हुए हैं, बहुत सारे जो थ्योरी बनी है हमारी साइकोलॉजी में इन्हीं के अंतर्गत बनी है और इस पर ही हम लोग अपने आगे के वीडियोस में हम लोग पढ़ाई करेंगे और एग्जाम में भी मोस्टली ऐसे ही इन्हीं लोगों के आते हैं, तो इनको हमें विशेष तौर पे पढ़ना है। और भी हैं, मैं ये नहीं कहती हूँ कि नहीं है, बहुत सारे हैं और डे टू डे लाइफ में एक्सपेरिमेंट हो भी रहे हैं। तो उम्मीद है कि आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करिएगा और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।